तो हेलो एवरीवन टाइम हो रहा है भी एक अठारा सो आज की व्लॉग के शुरुवात इस टाइम से होती है और चलते है व्लॉग की तरह बाकी अपने एरिया में कुछ नहीं नहीं चेंजेज हो रहे हैं तो अपने लोग उसी को देखने जा रहे हैं कि अक्शल में क्या क्या साब ओक्य कर दिया है बाकी अब सीधे चलते हैं बाइक की तरफ तो हेलो एवरीवन वेलकम बाक टू माइन यू व्लॉग आज भीड काफी लग रही है व्लॉग में अपने बाकी मुझे पता नहीं भाई यह भीड किस चीज की है दो तिन दिन से मैं रेगुलार नोटिस कर रहा हूं कि यहां पर भीड बहुत जादा लग रही है और बाकी आज मेरा व्लॉग करने का मोटिव बस इतना ही है कि आज मुझे रहा है अपने एरिया में वैसे जो हैं अपने एरिया का जो है बहुत जादा पहले से जादा डेबलप हो रहा है थोड़ा थोड़ा तो मैं कल कि व्लॉग कर रहा थो मैं आ तब भी वह नोटिस किया है जैसे यहां पर इस सारे चेंजिर हो रहा है पहले हां बस अधर खड़ी हो थी थी वाट आप बस बन रहा है जो कि पहले नहीं था यहां पर है तो यह वह बन रहा है रिसेंटली बागी रोड वगरा भी ठीक कर आई है पहले से क्योंकि पहले यह रोड आप देख रहे हैं तो बहुत सारी चीजे अपने एरिया में बन रही है और थोड़ा बहुत तहसील वगरा को भी चेंज किया है अपने एरिया की जो तहसील है वो थोड़ी से शिफ्ट कर दी गई है अपने मतलब पीछे को बागी तो ओबरॉल लोगों के रियक्शन रिकॉर्ड कर रहे है और बागी थोड़ा बहुत यहां नोटेस करना है भाई लोग अपने सारे आप अपने एरिया में धरसाइड भी काफी साधा चीज चेंज होगी है पहले यह सब चीज नहीं थी ग्रिल अगरा यहां पर लग गई है और प्रॉपर यहाँ पर ना कार पार्किंग बना दी गई है पहले यहाँ पर कार पार्किंग निदी यहाँ बस स्टेंड था है ना बट अब यहाँ पर कार पार्किंग बना दी गई है प्रॉपर जिससे अंदर एरिया में जाम वगेरा नहीं लगता और पहले तहसील भी धर एर्केट एरिया दो कि अधर साइड है कि अधर कि बहुत फेमाश शॉप है वाई यह पकोड़ी होगी ठेक है काफी दूड़ दूड़ से लोग यहां पर आस पास के जितने भी एरिया हैं वहां से खाने के लिए आते हैं और बाकी यह थोड़ा मार्केट वगरा में चलते हैं यह अपने ठाकुरदारा कि मार्केट है चोटी से ज्यादा बड़ी नहीं है इतनी बड़ी सिटी नहीं है कि ज्यादा इसमें कुछ दिखाया जाए मतलब बट इतना है कि सिटी पहले से बहुत ज्यादा इंप्रूब हो रही है और डेबलप काफी हो रही है ठीक है मुझे अपनी बता जहां तक मैंने सुनाया कि हां के जो नए एज्टिम वाय है हो काफी कॉपरेट कर रहे है अपनी सिटी के साथ और उसे थोड़ा बहुत डेबलप करना का प्लान कर रहे है और एक तरीके साथ अच्छी बात है कि डेबलप हो रही है बाकी यह गाही चल रही है ब थोड़ा राम सब्सक्राइब कर लिए बाइब तक है मार्केट अपने रिये की बस फिर थोड़ा बहुत पीछे चले जाते हैं और फिर से घूम के अपने यह पाया जाते हैं और यही वो जगया है बाई जहां रात में मोमोज वगरा पेलते हैं हम यह वो जगया है रात में मोमोज की पार्टी यहीं पर होती है थोड़ा एक्जास्ट की मज़े ले लो है ना बागी बाई अपना एक छोट असा क्या कहता है ग्रूप बन रहा है राइडिंग का तो जो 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 भाई अपने इधर के एरिया से जॉइन करना चाहते हैं प्लीज कर सकते हैं और कॉंटेक करके कहीं से भी राइड के लिए प्लान करेंगे हम सब लोग जितना जादा पॉसिबल हो सका जाद से जादा राइड करने का बाई स्टेंड खराब ही है शायद है बट कुपन को कोई नहीं अपन चलते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा यहां पर थोड़ा सा देखके बिकॉज चेकिंग वगेरा कभी-कभी हां पर होने लगती है तो एक्जॉस से प्रॉबलम बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है बाकी एक्जॉस्ट वगेरा बताओ कैसा लगा बाकी बाई अपन घूम फिरके उसी एरिया में आ गहें बाकी तो मैंने कहीं न कहीं से सुना धाकी हां ठागुड़तार हमें भी जैसे वो नहीं होते है बहुत सारे प्लेसेस पे लाइक वहां का आइडेंटिटी नोट करने के लिए लाइक आई लव नैनिताल आई लव रामनगर ये गर के कुछ तो अपने एरिया में भी एक छोटा सा पॉइंट बना है और देखके आते हैं भई क्या सीन वहां का बैठता है बाकी तो गाड़ी का भी थोड़ा बहुत काम करवाना है अब ये टाइम नहीं मिल पा रहा है थोड़ा सा सची बताऊं तो क्योंकि फुरसत से काम होना है बागी दो-तिन चीज़ें इसकी ओर्डर पर डाली हुई है वो भी जल्दी से आती है तो इसमें इंस्टाल करवाते हैं तो जो भी आने वाली चीज़े हैं एक नमबर चीज होने वाली है स्पीड से रिलेटेड लेगे आपने एक्सलरेशन से रिलेटेड लेगे हैं जरूर स्टेट इउन रहना और नहीं होगी वो चीज़ बागी पीछे किसको खुझली लगी है बागी कोई निवे अपने को तो राइट लेना है यहां से क्योंकि अकर आगे आप आगे जाओगे तो आपको जस्पूर मिलेगा बागी तो अपने को तो यहीं से राइट लेना है तो यहीं से राइट लेते हैं कि ट्राफिक अपने एरिया में भी यार धीरे धीरे डेवाइटे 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 बढ़ने ही लगा है ओश तुचुक ओ है ना और बागी सेंट्रों की थोड़ा सा सिचुएशन देखो काफी जाधा तो भाई अवाज सुनके थोड़ा सा लगता है कोई फंक्शन वागरा चल रहा है हमपे के तरफ से आए दिन कुछ ना कुछ प्रोग्राम चलते ही रहते हैं कोचिंग वागरा में कभी न्यूएर पर हो गया कभी कोई बच्चा लग गया था हो या बहुत सारी हीज़ा अपना भाई हट जा है जो लगा है सो देखेंगे कभी कभी यहां पर फोटो अगरा क्लिक कराना है जब फोर्सस से टाइम मिले दो मरना तो सही है सारा अच्छा लग रहा है ऐसे कभी आएंगे फोटो की चैनल मैं तो सिर्व लॉक की चक्कर में था मुझे कल कहीं पता चला और वही चलते हैं जल्दी से बट अच्छा लगा है बहुत जादा अपने एरिया में डैबलेब्मेंट होता था अपने को ही खुशी होती है बागी पॉबलेशन अच्छी घासी है यहां की और मोस्ली भार के लोग हैं पढ़ने वाले सारे तो दिल से बहुत जादा मजा आदा इस सब चीज को देखके कि अपना एरिया भी धीरे-धीरे करके डाबलब हो रहा है अब इधर साइड अपने सेंटर का इलाका है जैसे आज यू आल लोग है तो इधर तो वाई सेंटर बस भरा ही पड़े हैं सेंटर से सब लोग जैसे कि भीड देख ही रहो गया अफो यहां थोड़ा सा तो दद्दा बढ़िया है मैं का कौन आया कि जल्दी ओवर टेक करके और सब सही चला है चलो बढ़िया है अपने सारे लोंडे में जाते हैं तो एक्सास की अवा सुना है तो भाई आया मादा एक अपने एरिया के थोड़ा सा दूर एक हिस्टोरिकल प्लेस है मैंने का एक छोटी सी राइड भी हो जाएगी और आपको वहां का एरिया भी दिखा दूँगा कैसा है क्या है बहुत तो आपने राइड का महां प्लान कर रहे थे बट देखते हैं आज का तो कॉमन है कि सारी चीज़े बाकी होपस हो कि कल या पढ़ सुगा या आने वाली वीडियो में आपको वह हिस्टोरिकल प्लेस भी देखने में पक्का मिलेगा क्योंकि मैं प्लान कर रहा हूं जाने का बस ही है कि वहां जाने का टाइम नहीं मिला है ना सो नेक्स्ट व्लॉग मिल जा छज कर दो कि वह दंगको रादा रहा हूं